Medical specialities. दोस्तों नमस्कार, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे medical specialities के बारे में। दोस्तों doctors को specialities के अकॉर्डिंग कई सारी categories में डिवाइड किया गया है। काफ़ी सारे doctors होते हैं और किस बीमारी में किस डॉक्टर को दिखाना है इस चीज़ में अक्सर लोग कंफ्यूज हो जाते हैं। तो आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि किस बीमारी में कौन से डॉक्टर को दिखाना चाहिए। तो दोस्तों सबसे पहले हम जिस specialist doctor की बात करेंगे वो है Ophthalmologist. Ophthalmologist की क्वालिफिकेशन होती है ऑप्थेल्मोलॉजी में, यानी कि वो आंखों के डॉक्टर होते हैं और ऑप्थेल्मोलॉजी की पढ़ाई करते हैं। अब Ophthalmologist को कब दिखाना चाहिए? अगर विजन से रिलेटेड कोई दिक्कत हो, यानी कि आपकी नज़र से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम है तो आप Ophthalmologist को दिखा सकते हैं। आई में अगर इंजरी हुई हो, यानी कि आंख में कोई चोट लग गई हो तो इन Ophthalmologist को दिखा सकते हैं। इसके अलावा अगर मोतियाबिंद की शिकायत है, यानी कैटरेक्ट है, या आंखों से जुड़ी हुई और कोई समस्या है तो आप किसको दिखाएंगे? Ophthalmologist को। इसके बाद में नेक्स्ट स्पेशलिस्ट की बात करते हैं। नेक्स्ट स्पेशलिस्ट है Dermatologist. तो Dermatologist जो होते हैं उनकी क्वालिफिकेशन होती है डर्मेटोलॉजी में, और डर्मेटोलॉजी में किस चीज़ की पढ़ाई करते हैं? इंटीगुमेंट इंटीगुमेट्री सिस्टम की। इंटेगुमेंट्री सिस्टम में क्या आता है? स्किन, हेयर्स और नेल्स इंटीगुमेंट्री सिस्टम में आते हैं और इस चीज़ की Dermatologist पढ़ाई करता है। Dermatologist को कब दिखाना चाहिए? अगर कील मुहासे किसी के हो रहे हैं, चेहरे पर दाग धब्बे हैं, स्किन एलर्जी है या हेयर फॉल होता है, या फिर स्किन से संबंधित यानी त्वचा से संबंधित कोई भी बीमारी है तो आप किसको दिखाएंगे? Dermatologist को। इसके बाद में नेक्स्ट speciality की बात करते हैं। नेक्स्ट speciality है Pediatrician. Pediatrician को बच्चों के डॉक्टर के नाम से भी जाना जाता है और इनकी क्वालिफिकेशन होती है पेडियाट्रिक्स में। अब Pediatrician को कब दिखा सकते हैं? जब पेशेंट की उम्र जीरो से लेके 18 साल तक हो, यानी जीरो से लेके 18 साल तक के बच्चों की बीमारियों में अपन किसको दिखाते हैं? Pediatrician को। अगर बच्चों में अस्थमा है, एलर्जी है, खांसी जुकाम है या उनके उल्टी दस्त है तो किससे मिलेंगे? Pediatrician को। लेकिन पेशेंट की उम्र होनी चाहिए जीरो से लेके 18 साल तक। अब दोस्तों इसके बाद में नेक्स्ट specialist doctor की अपन बात करेंगे तो वो है Neurologist. Neurologist यानी दिमाग के डॉक्टर। अब इनकी क्वालिफिकेशंस होती है न्यूरोलॉजी में। अब न्यूरोलॉजी में क्या आता है? ब्रेन आता है आपका, यानी मस्तिष्क, स्पाइनल कॉर्ड यानी कि जो रीढ़ की हड्डी जो होती है उसके अंदर जो स्पाइनल कॉर्ड पाई जाती है, मेरु रज्जु जिसको बोलते हैं, उसकी अगर बीमारियां हो या फिर नर्वस सिस्टम की कोई भी डिजीज़ हो तो आपको किसको दिखाना चाहिए? Neurologist को। इसके बाद में अपन बात करेंगे कि Neurologist को और कौन-कौन सी बीमारियों में अपन दिखा सकते हैं, जैसे कि ब्रेन हेमरेज हुआ यानी स्ट्रोक अगर होता है तो Neurologist को दिखा सकते हैं।
अल्जाइमर में दिखा सकते हैं। याददाश्त अगर किसी की कम हो गई है तो उसको भी Neurologist से मिलना चाहिए। मिर्गी के दौरे पड़ना यानी सीजर्स की अगर किसी को दिक्कत है, एपिलेप्सी अगर किसी को है तो उसको भी Neurologist को दिखाना चाहिए। इसके अलावा लंबे टाइम से हेडेक रहता है या माइग्रेन है तो आप Neurologist को दिखा सकते हैं। इसके बाद में नेक्स्ट specialist doctor की अपन बात करेंगे और वो है Psychiatrist. अब दोस्तों Neurologist अपन ने देख लिया, अब इसके नेक्स्ट अपन देख रहे हैं Psychiatrist. ये भी दिमाग के ही डॉक्टर होते हैं, लेकिन ये किस तरह के डॉक्टर होते हैं, ये मानसिक स्वास्थ्य को केवल देखते हैं। अगर मानसिक स्वास्थ्य में कोई दिक्कत है तो आपको किसको दिखाना पड़ेगा, Psychiatrist को। मानसिक स्वास्थ्य में आपको हो सकता है कि मानसिक तनाव से अगर कोई पेशेंट गुजर रहा है, अवसाद अगर किसी में है यानी डिप्रेशन में है, या फिर फोबियाज यानी कि डर, कई तरह के फोबियाज पाए जाते हैं, जैसे कि हाइड्रोफोबिया हुआ, पानी से किसी को डर लगता है, अंधेरे से किसी को डर लगता है, या फिर क्लस्ट्रोफोबिया हुआ, जैसे कि बंद जगह से किसी को डर लगता है, हाइट से अगर किसी को डर लगता है, तो ये सारी जो इस तरह की जो फोबियाज है इसमें Psychiatrist को दिखाना चाहिए। सीजोफ्रेनिया का अगर कोई पेशेंट है यानी कि पागलपन अगर किसी में है तो आपको Psychiatrist से मिलना चाहिए। इसके अलावा अनिद्रा यानी स्लीपलेसनेस, किसी को नींद नहीं आती है तो उसको भी जो है Psychiatrist से मिलना चाहिए। अब दोस्तों इसके बाद में अपन बात करेंगे नेक्स्ट specialist doctor की, और वो है Urologist. Urologist यानी कि जो यूरिनरी ट्रैक्ट के जो डॉक्टर होते हैं, इनकी specialities होती है यूरोलॉजी में, और ये पढ़ाई करते हैं यूरिनरी ट्रैक्ट की। यूरिनरी ट्रैक्ट की ये पढ़ाई करते हैं। यूरिनरी ट्रैक्ट में आपका किडनी आ गई, यूरेटर आ गया यानी किडनी आ गई, और पेशाब की जो नली होती है वो आ गई है, पेशाब की थैली जो होती है वो भी इसमें ही आती है यूरिनरी ट्रैक्ट में ही। तो इस चीज़ की Urologist पढ़ाई करता है। इसके बाद में आप कब Urologist को दिखा सकते हैं, अगर किडनी में पथरी है तो आप Urologist को दिखा सकते हैं। किडनी या मूत्राशय का अगर कैंसर हो गया है तो दिखा सकते हैं। पेशाब की नली में दर्द हो, हो सकता है, हाँ, पेशाब के रास्ते में अगर खून आता है, पेशाब करने में जलन या दर्द होता है, ऐसी कोई सी भी दिक्कत जो पेशाब से जुड़ी हुई हो तो आप उसको Urologist को दिखा सकते हैं। इसके बाद में नेक्स्ट specialist doctor की अपन बात करेंगे, वो है Obstetrician & Gynecologist. अब दोस्तों गायनेको Gynecologist जो होते हैं वो महिलाओं के डॉक्टर होते हैं और इनकी क्वालिफिकेशन होती है female reproductive system and disease में, और महिलाओं से रिलेटेड जो भी दिक्कतें हैं, जो भी समस्याएं हैं, उसमें अपने को गायनेकोलॉजिस्ट को या Obstetrician को दिखाना पड़ता है। अब दोस्तों गर्भावस्था से संबंधित अगर कोई समस्या है और प्रसव करवाना है या डिलीवरी करवानी है, या महिलाओं से जुड़ी हुई कोई और समस्या है, बच्चेदानी की समस्या हो सकती है, इरेगुलर पीरियड्स अगर किसी में आते हैं तो उनको किससे मिलना चाहिए, गायनेकोलॉजिस्ट से, Obstetrician या गायनेकोलॉजिस्ट से उनको मिलना चाहिए। इसके बाद में नेक्स्ट specialities की जिसकी अपन बात करेंगे वो है Orthopedician. Orthopedician जो है दोस्तों हड्डियों के डॉक्टर होते हैं। हड्डियों के डॉक्टर जो है उनकी क्वालिफिकेशन क्या होती है, ऑर्थोपेडिक्स। ऑर्थोपेडिक्स यानी बोन से रिलेटेड, हड्डियों से रिलेटेड जो भी समस्याएं हैं उनकी स्टडी Orthopedician करता है। अगर हड्डियों की टूट फाट होती है, लिगामेंट इंजरी होती है, स्पोर्ट्स इंजरी होती है, रीढ़ की हड्डी से जुड़ी हुई अगर कोई समस्या है, या किसी को हिप रिप्लेसमेंट और नी रिप्लेसमेंट यानी कि घुटने का ऑपरेशन और कूल्हे की हड्डी का ऑपरेशन अगर किसी को करवाना है, या फिर किसी के अगर आर्थराइटिस की दिक्कत है यानी कि गठिया बाई है, जोड़ों में दर्द होता है, ऐसी कई सारी जो हड्डियों से रिलेटेड दिक्कतें हैं उसमें आप दिखाएंगे किसको? Orthopedician को। Orthopedician को आप दिखाएंगे। ठीक है दोस्तों, इसके बाद में नेक्स्ट specialist doctor की जिसकी अपन बात करेंगे वो है Cardiologist. Cardiologist को हालांकि सब लोग जानते ही होंगे क्योंकि Cardiologist का नाम लगभग सबने सुना है। क्यों? क्योंकि दिल की बीमारियां आजकल बहुत तेज़ी से बढ़ रही है और इसी वजह से Cardiologist को सब लोग जानने लगे हैं। Cardiologist का जो क्वालिफिकेशन वो होता है cardiovascular system, heart and blood vessels में। अब कार्डियोवैस्कुलर सिस्टम में क्या आ गया? आपका दिल आ गया और ब्लड वेसल्स यानी कि जो खून की नलियाँ होती है जिससे कि ब्लड सप्लाई होता है अपने पूरी बॉडी में, उससे रिलेटेड पढ़ाई करते हैं Cardiologist. अब दोस्तों दिल की अगर कोई बीमारी हो या फिर हार्ट फेलियर का कोई पेशेंट हो, नसों में ब्लॉकेज हो, हार्ट अटैक का अगर कोई पेशेंट है, या फिर कोलेस्ट्रॉल जमने जैसी समस्याएं होती है, ऐसी कई सारी समस्याएं जो दिल से संबंधित हैं, उसमें आप किसको दिखाएंगे? Cardiologist को। Cardiologist को आप दिखाते हैं दोस्तों। इसके बाद में नेक्स्ट specialities जो है उसका बात करेंगे Oncologist. Oncologist जो है कैंसर के डॉक्टर होते हैं दोस्तों ये, और इनकी क्वालिफिकेशन होती है ऑन्कोलॉजी में। ऑन्कोलॉजी में इनकी क्वालिफिकेशन होती है और जो है ये सारे टाइप के कैंसर्स को देखते हैं और ट्यूमर्स को भी ये देखते हैं। अब इसके लिए तो दोस्तों Oncologist को अपन कब दिखा सकते हैं? जब शरीर के किसी भी हिस्से में आपको गांठ या कैंसर के लक्षण दिखाई दें तो आप Oncologist को दिखाई दिखाएंगे। इसके अलावा breast cancer, mouth cancer, lung cancer, इस तरह के कई सारे कैंसर होते हैं जिनमें आप किसको दिखाएंगे? Oncologist को। तो दोस्तों इसके बाद में नेक्स्ट specialities जो है वो है Gastroenterologist. Gastroenterologist ये होते हैं पेट के डॉक्टर और इनकी क्वालिफिकेशन होती है गैस्ट्रोएंट्रोलॉजी में। गैस्ट्रोएंट्रोलॉजी में वो किस चीज़ की पढ़ाई करते हैं? वो पढ़ाई करते हैं स्टोमक से लेके टोटल इंटेस्टाइन की वो पढ़ाई करते हैं। और इन डॉक्टर को अपन कब दिखा सकते हैं? जब liver, gall bladder, gall bladder यानी कि पित्त की थैली, बिलियरी सिस्टम यानी बाइल जूस जहाँ से निकलता है उस सिस्टम में अगर कोई दिक्कत है, पेनक्रियाज यानी अग्नाशय की बीमारियों में अपन दिखा सकते हैं किसको? Gastroenterologist को। इसके अलावा अगर गैस बनने की दिक्कत है, पीलिया अगर है, लगातार दस्त रहते हैं, पेट का कैंसर हो सकता है, पेट में छाले हैं, अपच रहना, या फिर स्टूल यानी कि बल में खून या झाग आना, पेट दर्द और पेट में गुड़गुड़ाहट से भी, पेट में दर्द और पेट में गुड़गुड़ाहट जैसी अगर दिक्कतें हैं तो आप किसको दिखाएंगे? Gastroenterologist को। अब दोस्तों इसके बाद में नेक्स्ट specialities जो है वो है ENT Specialist.
ENT specialist जो होते हैं उनकी स्टडी होती है ईएनटी में। ईएनटी का मतलब है E for ear, N for nose और टी फॉर थ्रोट, यानी कि कान, नाक और गले के डॉक्टर ये होते हैं। और इनको कब दिखाना चाहिए? अगर सुनने में दिक्कत या बहरापन है, टेस्ट में दिक्कत है, मुंह और गले के छाले हैं, निगलने में कठिनाई होती है, लगातार जुकाम रहता है, राइनाइटिस या साइनोसाइटिस की अगर दिक्कत है, आवाज़ से रिलेटेड प्रॉब्लम अगर आपको है तो आप किसको दिखाएंगे? ENT Specialist को दिखाएंगे। अब दोस्तों इसके बाद में नेक्स्ट स्पेशलिटी की अपन बात करते हैं और नेक्स्ट specialist doctor है Plastic Surgeon. अब दोस्तों Plastic Surgeon जो होते हैं उनकी क्वालिफिकेशन होती है प्लास्टिक सर्जरी और बर्न्स में। अब प्लास्टिक सर्जरी और बर्न्स में ये लोग क्या पढ़ते हैं? ये पढ़ते हैं रिकंस्ट्रक्टिव एंड कॉस्मेटिक सर्जरीज की ये पढ़ाई करते हैं। अब इन doctors को अपन कब दिखा सकते हैं? अगर किसी पेशेंट के कटे फटे होठ हैं, जुड़ी हुई उंगलियां हैं, जन्मजात निशान यानी कि बर्थ मार्क्स हैं, उनको हटवाने के लिए, उनको ठीक करवाने के लिए Plastic Surgeon से मिल सकते हैं। इसके अलावा अगर किसी को टाटू हट, टैटू हटवाना है, जलने का निशान अगर किसी के है या फिर ज़्यादा जला हुआ है कहीं से स्किन से, तो उसको ठीक करवाने के लिए आप Plastic Surgeon से मिल सकते हैं। ब्रेस्ट कैंसर और ब्रेस्ट इम्प्लांट भी Plastic Surgeon करते हैं। हेयर ट्रांसप्लांट भी Plastic Surgeon करते हैं। फेस सर्जरी हो या मोल एक्सट्रैक्शन यानी कि तिल जो हो जाते हैं बॉडी पे, उनको निकलवाने के लिए भी आप Plastic Surgeon से मिल सकते हैं। और कोई सी भी कॉस्मेटिक सर्जरी यानी कि कुछ लोग जो मॉडलिंग में होते हैं या जिनके लिए लुक्स काफ़ी मैटर करते हैं, वो लोग भी Plastic Surgeon से जाके कंसल्ट कर सकते हैं और कॉस्मेटिक सर्जरी करवा सकते हैं अपने लुक्स को और ज़्यादा अच्छा बनाने के लिए। अब दोस्तों इसके बाद में जो नेक्स्ट specialist doctor हैं वो होते हैं General Surgeon. अब नाम से ही दिख रहा है कि General Surgeon यानी कि जनरल सर्जरीज करते होंगे। तो इनकी स्टडी होती है एलिमेंट्री कैनाल में, यानी आहार नाल जितनी भी है उसकी पूरी की पढ़ाई ये करते हैं General Surgeons. उसमें आहार नाल में आ गया आपका oesophagus, stomach, intestine, liver, pancreas, gall bladder, appendix, thyroid gland, bile duct, इन सब की स्टडी ये करते हैं। अगर आप नॉन मेडिकल फील्ड से हैं तो आपको ये वर्ड थोड़े से अजनबी से लग सकते हैं। मैं इनका अर्थ आपको बता देता हूँ। इजोफेगस मतलब, इजोफेगस मतलब जो आहार नाल आपकी है, ऊपर की आहार नाल जो है उसको अपन बोलते हैं इजोफेगस। स्टोमक यानी पेट, इंटेस्टाइन यानी आंत, लीवर यानी आपका जो लीवर यकृत जो होता है उसको लीवर बोलते हैं, पेनक्रियाज यानी अग्नाशय, गोल ब्लैडर यानी कि पित्त की थैली जो होती है, अपेंडिक्स, अपेंडिक्स आप सब जानते ही हैं, नाम सुना होगा, थायराइड ग्लैंड जो होती है वो गले के पास में होती है, और बाइल डक्ट यानी कि बाइल जूस जो डक्ट जो नली लेके आती है उसमें अगर कोई समस्या है तो उन सब की पढ़ाई ये General Surgeon करते हैं और ये सर्जरी से ही ट्रीटमेंट करते हैं। नाम में आपको लग रहा है कि General Surgeon यानी कि सर्जरी करता होगा। अब आप इनको कब दिखा सकते हैं? जब आपकी स्किन जल जाए। अब ध्यान रखना दोस्तों, Plastic Surgeon को भी आप स्किन बर्न्स में दिखा सकते हैं और General Surgeon भी स्किन के बर्न्स देख लेता है।
इसके अलावा लिम्ब एम्पुटेशन, यानी कि जब किसी के लिम्ब एम्पुटेशन करना हो, यानी हाथ पैर काटने की अगर ज़रूरत पड़ रही है तो General Surgeon भी लिम्ब एम्पुटेशन कर देता है। इसके अलावा आंतरिक रक्तस्राव यानी कि इंटरनल ब्लीडिंग अगर किसी के हो रही है, पेट में अगर किसी की ब्लीडिंग हो रही है तो General Surgeon को दिखा सकते हैं। आंत में ब्लॉकेज है या गैस ज़्यादा बन रहा है तो General Surgeon को दिखा सकते हैं। आंत में अगर छेद है या फिर ज़्यादातर जो ऑपरेशन है वो कौन करते हैं, General Surgeon ही करते हैं। शरीर में कहीं पे भी घाव है, शरीर में कहीं पे भी घाव है तो किसको दिखाएंगे, General Surgeon को। अगर उसको सर्जरी से ठीक करना है तो General Surgeon ही उसको देखते हैं। इसके अलावा नेक्स्ट specialities की अपन बात करेंगे तो वो है Endocrinologist. अब दोस्तों Endocrinologist जो होते हैं उनकी क्वालिफिकेशन होती है एंडोक्राइनोलॉजी में। एंडोक्राइनोलॉजी में क्या आता है, ग्लैंड्स और हार्मोन्स आते हैं, यानी कि आपकी बॉडी में जितनी भी ग्लैंड्स यानी कि ग्रंथियां और हार्मोन जो पाए जाते हैं उनकी स्टडी करता है कौन, Endocrinologist. अब दोस्तों Endocrinologist को आप कब दिखा सकते हैं, यानी जितनी भी हार्मोन और ग्रंथियों से जुड़ी हुई बीमारियां हैं, जैसे कि आपकी डायबिटीज़ हुई, थायराइड की प्रॉब्लम हुई, हार्मोन और ग्रंथियों से संबंधित सारी समस्याएं, या फिर हाइट कम बढ़ना और ग्रोथ कम होना, शारीरिक दुर्बलता हो सकती है, या फिर एक्सेसिव वेट गेन होना, ऐसी कई सारी समस्याएं जो हार्मोन से जुड़ी हुई है, उन सबको आप किसको दिखाएंगे जाके, Endocrinologist को। इसके बाद में नेक्स्ट specialities की अपन बात करेंगे वो है General Physician. General Physician जो है दोस्तों ये केवल मेडिसिन की स्टडी करते हैं। General Physician की क्वालिफिकेशन होती है मेडिसिन में, और ये जो है treat with medicine and physical exercise, यानी कि ये जो ट्रीटमेंट करते हैं वो या तो दवाई देके करेंगे या फिर फिजिकल एक्सरसाइजेज आपको बताएंगे। और ये सभी सामान्य बीमारियां जैसे खांसी, जुकाम, बुखार, उल्टी, दस्त में General Physician को आप दिखा सकते हैं। general medicine से ही ये ट्रीटमेंट करते हैं। इसके बाद में नेक्स्ट स्पेशलिस्ट की अपन बात करेंगे दोस्तों, और नेक्स्ट स्पेशलिस्ट है Nephrologist. Nephrologist यानी कि ये किडनी के डॉक्टर हैं और इनकी क्वालिफिकेशन होती है किडनी केयर में। किडनी में अगर कोई भी दिक्कत है, किडनी से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम हो तो आप दिखाएंगे Nephrologist को। अगर डायलिसिस किसी का होता है तो Nephrologist को दिखा सकते हैं। Nephrologist के पास में डायलिसिस मशीन अवेलेबल होती है। जिनकी किडनी फेल हो जाती है वो Nephrologist को दिखा सकते हैं। किडनी फेल होने के बाद में डायलिसिस की ज़रूरत पड़ती है और डायलिसिस कौन करता है, Nephrologist. इसके बाद में नेक्स्ट specialities अपनी आती है Dentist. ये तो सब जानते होंगे, Dentist जो है मोस्ट कॉमन specialities है। Dentist जो होते हैं उनकी स्टडी होती है ओडोंटोलॉजी में। ओडोंटोलॉजी यानी कि दांत से रिलेटेड साइंसेज जो हैं, डेंटल साइंसेज जो हैं, उसकी पढ़ाई ये करते हैं। दांतों से संबंधित कोई भी समस्या हो, जैसे कि दांत में दर्द, कीड़ा लगना, दांतों का टेढ़ा मेढ़ा होना, रूट कैनाल अगर करवाना है, पीले दांत अगर किसी के हैं उनको वाइट करवाना है, तो आप किससे मिलेंगे, Dentist से मिलेंगे। इसके बाद में नेक्स्ट specialities की बात कर लेते हैं। नेक्स्ट specialities है अपनी Sexologist. Sexologist नाम से पता चल रहा है स्टडी किसकी करते होंगे, सेक्स और रिलेटेड इश्यूज की।
अब कब दिखा सकते हैं आप Sexologist को? अगर रिलेशनशिप और इंटीमेसी की कोई भी प्रॉब्लम है, यानी कि पति पत्नी के रिश्तों में अगर कोई दिक्कत है, उनकी, उनको फिजिकल होने में या इंटीमेसी में कोई दिक्कत आ रही है तो Sexologist को मिल सकते हैं। Treat sexual issues with medicine and counselling but not with surgery. अब दोस्तों एक बात आप ध्यान से सुन लीजिए, जो urologist होते हैं, urologist जो है सर्जरी के द्वारा सेक्स प्रॉब्लम्स को सोल्व कर सकते हैं, ऑपरेशन वो कर देते हैं। अगर पेनिस और वेजाइना में कोई दिक्कत है तो वो कर देते हैं उसको ठीक सर्जरी से। लेकिन Sexologist आपको हमेशा या तो मेडिसिन देगा या फिर काउंसलिंग करेगा, उसी से ही ये आपकी समस्याओं को समाधान करते हैं। ये बिल्कुल urologist जैसे ही होते हैं लेकिन सर्जरी नहीं करते हैं। इसके बाद में बात करते हैं Pulmonologist की। Pulmonologist जो हैं वो होते हैं फेफड़े के डॉक्टर। अब दोस्तों ये इनकी क्वालिफिकेशन होती है रेस्पिरेटरी सिस्टम में from wind pipe to the lung, यानी कि विंड पाइप बोले तो श्वास नली से लेके अपने फेफड़ों तक की ये पढ़ाई करते हैं। और इनको कब दिखा सकते हैं? जब लंबे समय से खांसी हो, फेफड़ों में संक्रमण हो, न्यूमोनिया हो सकता है, टीबी की शिकायत हो या और भी ऐसी कई बीमारियां जो कि फेफड़ों से जुड़ी हुई है, तो आप किसको दिखाएंगे? Pulmonologist को। इसके बाद में नेक्स्ट speciality की अपन बात कर लेते हैं, Physiotherapist. अब दोस्तों Physiotherapist जो है वो पढ़ाई करते हैं फिजियोथेरेपी की, लेकिन ये जो है रियल डॉक्टर नहीं होते हैं, they are not real doctors. लेकिन ये जो हैं, हाँ ये जो हैं अपने नाम के पीछे डॉक्टर भी नहीं लगा सकते हैं। इनकी क्वालिफिकेशन फिजियोथेरेपी में होती है और ये जो है एक्सपर्ट होते हैं रिहेबिलिटेशन में और मसाज एंड फिजियोथेरेपी में। इसके अलावा अगर फिजिकल इंजरीज और स्पोर्ट्स इंजरीज होती हैं तो किसको दिखाना चाहिए? Physiotherapist को। मूवमेंट इम्बैलेंस अगर है तो Physiotherapist को आप दिखा सकते हैं और ये इलाज करेंगे वही फिजियोथेरेपी के द्वारा। After long stay in ICU, कभी कभी कोई पेशेंट अगर लंबे समय तक आईसीयू में रहता है तो उसको काफ़ी सारी दिक्कत हो सकती है, जैसे कि निगलने में दिक्कत होती है किसी को, या किसी के मूवमेंट नहीं आते हैं, किसी के कोई चल नहीं पाता है, तो ऐसी समस्याओं में आप किसको दिखा सकते हैं? Physiotherapist को। इसके अलावा आप अगर ओल्ड एज में हैं, आपकी उम्र ज़्यादा है और आपको आर्थराइटिस जैसी दिक्कत है या और बैक पेन होता है, इस तरह की कोई भी समस्या तो आप Physiotherapist से मिल सकते हैं। जॉइंट्स पेन, जॉइंट्स पेन इत्यादि में भी आप जो है Physiotherapist को दिखा सकते हैं। अगर आपके जोड़ों में दर्द रहता है तो Physiotherapist से मिल सकते हैं। इसके बाद में नेक्स्ट speciality जो है वो लास्ट speciality मैं यहाँ पे बताने जा रहा हूँ और वो है Psychologist. अब दोस्तों Psychologist और Psychiatrist में क्या फ़र्क है मैं आपको पहले बता देता हूँ कि Psychologist जो है वो स्टडी करता है साइकोलॉजी की और जो Psychiatrist है वो स्टडी करता है साइकेट्री की। अब इन दोनों में डिफरेंस क्या है? Psychiatrist जो होता है वो ट्रीटमेंट करता है मेडिसिन से, लेकिन Psychologist जो होता है ये ट्रीटमेंट करता है काउंसलिंग से, ये पेशेंट की काउंसलिंग करता है। अगर किसी को नशे की लत है तो उसकी काउंसलिंग करवा सकते हैं। अगर कोई तनाव में है यानी कि टेंशन अगर किसी को है, स्ट्रेस किसी को है तो Psychologist से मिलो, काउंसलिंग कर देगा वो। और अगर कोई डिप्रेशन में है, अवसाद अगर किसी के है तो Psychologist उसका ट्रीटमेंट करता है।
और अगर किसी की मैरिज में कोई दिक्कत है, अनबन अगर किसी के हस्बैंड वाइफ में रहती है तो उनकी काउंसलिंग भी मैरिज काउंसलिंग कहलाती है और वो कौन करता है? Psychologist करता है। तो दोस्तों इस तरह से आज हमारी जो है सारी specialities कंप्लीट हो गई हैं और हमने अब और अब आप सबको पता चल गया होगा कि कौन सी बीमारी में किस डॉक्टर को दिखाना चाहिए। दोस्तों मैं इसी तरह के हेल्थ से रिलेटेड वीडियोस लाता रहता हूं और आपको हर महीने मेरे वीडियोस देखने को मिलेंगे। अगर आपने अब तक मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आप हमारा एक भी वीडियो मिस नहीं करें। और इसमें जितनी भी इंफॉर्मेशन दी जाती है वो पूरी साइंटिफिक एविडेंस बेस्ड होती है और दोस्तों आपके बहुत काम आने वाली है। अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा तो इसको दूसरों के साथ भी शेयर कीजिए ताकि किसी और को भी नहीं पूछना पड़े कि कौन सी बीमारी में किस डॉक्टर को दिखाना चाहिए। इसी के साथ मैं आपसे विदा लेता हूं दोस्तों, जल्दी मिलते हैं अगले नए वीडियो के साथ में। धन्यवाद।